हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग, जैसा कि आप लोगों को पता है कि पाँच पाँच सेट model set आप लोगों का जारी कर दिया गया है Jac board Class 10 का, तो उसका हम लोग गणित का पहला model set करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल देखिए क्या है आपका। सबसे पहले सवाल में आपसे कह रहा है कि एक सौ छप्पन के अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में लिखना है आपको। तो देखिए इसका दो तरीका होता था। सबसे पहले या तो आप एक सौ छप्पन को आप कर लो, ठीक है, आप एक सौ छप्पन को कटाओ, ठीक है। जैसे ही आप इसको कटाओगे दो से तो दो सते हो जाएगा चौदह, एक बचेगा यहाँ पे छः बचेगा, तो दो अठी हो जाएगा सोलह। फिर दो से कटाओगे तो ये कट जाएगा आपका दो तिया छः है ना, दो तिया छः और दो नम्मा अट्ठारह। फिर अगर हम इसको कटाएँ तो तीन से कटेगा तेरह बार में, और फिर ये तेरह कट जाएगा तेरह से एक बार में। अगर आप ध्यान से देखोगे तो हमारे पास कौन कौन सा बिंदु आ चुका है, तो हमारे पास आ गया है एक है दो गुना दो गुना तीन गुना तेरह, है ना, इतना मिल गया। अब देखिए किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है, हमें दिख रहा है ऑप्शन नंबर डी में, है ना। देखिए यहाँ पे छिपा हुआ है दो गुना दो गुना तीन गुना तेरह, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो देखिए यदि आप लोग ना अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, बहुत मेहनत लगता है आप लोगों के लिए वीडियोस बनाने में, तो प्लीज़ लाइक करना और हाँ सपोर्ट करने के लिए अपने भाई को प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। चलो देखते हैं क्या है। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम से यदि a बराबर बी क्यू प्लस आर है, जहाँ जहाँ आपको बताना है क्या होगा, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये जो आर है ना जीरो से बड़ा होना चाहिए, ठीक है। अगर आप ये वाला इक्वेशन, ये वाला इक्वेशन को आप फॉलो कर रहे हो तो आर क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा। आर क्या होगा, जीरो से बड़ा, और क्या हो जाएगा, या तो बराबर होगा या तो जीरो से बड़ा होगा। और जो है बी जो है आर से बड़ा होगा, बी क्या हो जाएगा, आर से बड़ा हो जाएगा, ठीक है ना, समझ रहे हो। तो ये इक्वेशन बनेगा, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो क्या है, सेवन रूट फाइव कैसी संख्या है, सेवन रूट फाइव कैसी संख्या है, तो आप लोगों को पता है कि रूट फाइव जो है वो कौन है, अपरिमेय संख्या है। और अपरिमेय संख्या के साथ कोई भी अगर परिमेय संख्या सट जाएगा, ध्यान दीजिएगा, अपरिमेय संख्या के साथ कोई भी अगर परिमेय संख्या आकर सट जाए तो वो भी अपरिमेय संख्या हो जाता है। तो इसलिए इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अपरिमेय संख्या हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिए क्या है, अगला सवाल है हमारा, प्रत्येक भाज्य संख्याओं का गुणनखंड अभाज्य गुणनखंडों के आने वाले क्रम के बिना होता है, ठीक है। तो इसमें आपको बताना है अनेक होगा, अद्वितीय होगा, क्या हो जाएगा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा अद्वितीय हल हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर पाँच की, तो क्वेश्चन नंबर पाँच में आपसे कह रहा है y बराबर पी एक्स ग्राफ दिया गया है तो बहुपद पी एक्स के शून्यकों की संख्या ज्ञात करना है। तो देखिए जब कभी भी ऐसा ग्राफ देते तो ये वाला एक्स होता है और ये वाला वाई होता है, सबको पता है, और ये इस तरह से काट रहा है, ऐसे जा रहा है, फिर ऐसे जा रहा है, फिर ऐसे जा रहा है। तो ये एक्स एक्सिस को जितना बार काटेगा वही इसका शून्यक हो जाएगा। तो एक बार यहाँ पर काटा, एक बार यहाँ पर काटा और एक बार यहाँ पर काटा, तीन बार काटा, इसीलिए जो इसका शून्यकों की संख्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि तीन हो जाएगा, ठीक है। अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर छः की, तो क्वेश्चन नंबर छः में आपसे कह रहा है कि बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस फाइव का शून्य क्या होगा। तो आपको कुछ नहीं करना, सीधा सीधा यहाँ पे लिखो एक्स स्क्वायर माइनस पंद्रह बराबर कर दो जीरो, तो x बराबर क्या हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे स्क्वायर है, जब आप स्क्वायर हटाओगे तो ये पंद्रह पे क्या चलेगा, रूट चढ़ जाएगा। और जानते हो रूट दो वैल्यू देता है, एक प्लस में देता है और एक माइनस में देता है, इसलिए जो एग्जैक्ट इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रूट पंद्रह भी हो जाएगा और माइनस रूट पंद्रह भी हो जाएगा। यहाँ पे प्लस और माइनस दोनों होता है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग का जो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल है हमारा द्विघात बहुपद x square plus seven x plus two के शून्यकों का गुणनफल क्या होगा, ठीक है। तो आपको बताना है कि शून्यकों का गुणनफल क्या होगा। तो जानते हो शून्यकों का गुणनफल क्या होता है, शून्यकों का गुणनफल होता है alpha alpha into beta, alpha into beta बराबर क्या होता है, C by A, C by A, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ए यहाँ पे है, ए इसके साथ है, बी इसके साथ है और सी इसके साथ है। तो सी कितना वैल्यू है, दो, और ए एक्स स्क्वायर के साथ कोई भी नंबर नहीं है तो एक छिपा हुआ होता है, ए एक्स स्क्वायर होता है, तो ए छः, ए का वैल्यू कितना हो गया वन, तो वन रखेंगे, ठीक है। तो टू बाई वन का वैल्यू कितना होता है, टू ए ना होता है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही जवाब, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ पे आइए। क्वेश्चन नंबर आठ में कह रहा है कि रैखिक समीकरण युग में इतना इतना है, तो ये जो आपका दिया है बिल्कुल बुक से एकदम दिया है, ठीक है। अब आप बताइए क्या होगा इसका आंसर, तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, आदित्य हल हो जाएगा। एक हल को ही बोला जाता है आदित्य हल, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या है, x प्लस वाई बराबर चौदह और x माइनस वाई बराबर चार का हल क्या होगा। आपको इसमें कुछ भी नहीं करना है। जैसे यहाँ पे देखिए ये बोला ना x प्लस और y बराबर चौदह, ठीक है। तो हम क्या देखेंगे यहाँ पर, हम इसका वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है ना। हम क्या करेंगे, हम इसका वैल्यू पुट करेंगे। वैल्यू पुट करके देखेंगे, एल एच एस में पुट करके देखेंगे आर एच एस आता है कि नहीं। तो ये ये जो पहला वैल्यू एक्स का है, ये वाई का है, तो नौ और पाँच, नौ और पाँच जुड़ने से क्या हो जाएगा, अगर हम यहाँ नौ रख दें, यहाँ पाँच रख दें, नौ पाँच जुड़कर चौदह आ गया ना, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर छः। बाकी किसी को आप रख लो नहीं होगा, L H S R H S के बराबर नहीं होगा। एक्स वाई का वैल्यू रख करके भी आंसर निकाल सकते हो आप, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन को देखिए, रैखिक समीकरण युग्म असंगत है तो आलेख की रेखाएं कैसी होगी, तो आलेख की जो रेखाएं होगी वो समांतर होगी। कैसी होगी, समांतर होगी, ठीक है। देख देखिए क्या है, निम्न में से कौन द्विघात समीकरण है, आपको बताना है कि इसमें से कौन जो है आपका द्विघात समीकरण है, ठीक है। तो सही जवाब देखिए इसमें से कौन हो जाएगा आपका, सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। क्यों होगा, देखिए द्विघात समीकरण में क्या होना चाहिए, इस तरह से A x square plus B x plus C, इस तरह से आना चाहिए, यानी एक्स स्क्वायर आना ही आना चाहिए, एक्स स्क्वायर आना ही आना चाहिए। लेकिन अगर आप देखोगे यहाँ पे एक्स स्क्वायर बना लेकिन बराबर है, जब इक्वल रहता है तो इक्वल के इस साइड अगर आपका पाँच है और ये साइड भी अगर पाँच है तो पाँच पाँच कट जाएगा, बात समझे ना।
तो यहाँ पर आप देखो इधर भी एक्स स्क्वायर बन रहा है, इधर भी एक्स स्क्वायर, ये एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कट जाएगा, तो एक्स स्क्वायर आपको मिलेगा कहाँ, वो तो गायब हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर है तो ए स्क्वायर होता है, यानी यहाँ पर भी आपके पास एगो एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर भी एगो स्क्वायर, दोनों कट के खत्म हो जाएगा। यहाँ पर देखिए एगो एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, यहाँ पर भी एगो एक्स स्क्वायर आएगा, दोनों कट जाएगा, यहाँ से भी एक्स स्क्वायर गायब हो जाएगा, तो बचा काउंट तो यही तो ना, तो यहाँ पर एगो स्क्वायर मिलेगा, यहाँ पर टू एक्स मिलेगा, तो यानी कि हर हालत में यहाँ पर एक्स स्क्वायर बच गया, यानी यही है द्विघात समीकरण बनाएगा, ऑप्शन सी बनाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए द्विघात समीकरण इतना का मूल वास्तविक असमान एवं भिन्न हो, ठीक है, तो इसके लिए क्या ज़रूरी है, इसके लिए ज़रूरी हो जाता है आपका डी जो होगा वो जीरो से क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। इसके लिए क्या ज़रूरी है कि डी जो है वो जीरो से बड़ा होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा द्विघात समीकरण A x square plus B x plus C बराबर जीरो है, तो विभक्तर डी का मान क्या होगा, तो डी का मान के लिए आपका ये फॉर्मूला याद होना चाहिए। डी बराबर क्या होता है, डी बराबर होता है फॉर्मूला हमारा B square minus four A C, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, कह रहा है यदि विभक्तर डी और यदि विभक्तर डी जीरो बड़ा हो गया, डी छोटा हो गया, तो इनमें से कौन सा मूल क्या होगा, ठीक है, बताना है आपको। तो सही जवाब हो जाएगा आ, क्या हो जाएगा, काल्पनिक होगा, वास्तविक होगा, वास्तविक असमान, इनमें से कोई, तो यहाँ हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या है, एपी, आपको बताना है कि यहाँ का एपी कौन होगा, ठीक है। तो देखिए एपी के लिए जानते हैं क्या शर्त होना चाहिए, एपी के लिए शर्त होता है कि उसका जो है डिफरेंस सेम होना चाहिए, है ना, उसका जो डी होगा सबका सेम होगा। अगर आप इन दोनों का अंतर देखो तो दो का अंतर, यहाँ पे देखो चार का अंतर, यहाँ पे देखो आठ का अंतर, तो ये तो होगा नहीं, पहले ख़त्म हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो दो का अंतर, यहाँ देखो तीन का अंतर, यहाँ देखो बहुत ज़्यादा अंतर, ये भी होगा ना, ये भी ख़त्म हो गया। अगर इन दोनों को आप घटाओ तो क्या हो जाएगा, जीरो। फिर अगर इन दोनों को आप घटाओ तो क्या हो जाएगा, ज़ीरो। इन दोनों को घटाओ तो क्या हो जाएगा, ज़ीरो, ठीक है। तो अगर हम बात करें कि टू, सॉरी पहले आप टू लिख लो, आ, क्या होगा टू, टू में से आप माइनस कर दो, माइनस वाला टू, ठीक है, कितना हो जाएगा, चार आ गया, ठीक है। अगर हम इसको करें माइनस टू फिर माइनस माइनस टू, तो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस, या फिर माइनस फोर हो गया, यानी पहले चार आ रहा फिर माइनस मारा, ये भी नहीं होगा, तो हर हालत में कौन बच गया, ये वाला बच गया, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है ना। तो सबका डिफरेंस सेम आना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी हो गया। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में कह रहा है ए पी इतना है के लिए क्रमशः प्रथम पद ए और सार्वांतर डी क्या होगा। तो देखिए जो इसका पहला पद है ए कितना हो गया, तीन बटा दो, ए कितना हो गया, तीन बटा दो, तो यहाँ पे तीन बटा दो, इसमें भी तीन बटा दो, इसमें भी तीन बटा दो, तो ये ऑप्शन में देखिए माइनस तीन बटा दो, ये तो पहले खत्म हो गया, बचा आपके पास तीन ऑप्शन, ठीक है। अब डी क्या होता है, डी होता है हमारा ये वाला, दूसरा में पहला को घटा दो, तो one by two minus three by two घटाओ, two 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 L C M two हो गया, आ, तो यहाँ पे होगा माइनस वन माइनस टू, ठीक है।
वन माइनस थ्री, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा ऊपर में माइनस टू बाई टू कट जाएगा, आंसर क्या आ गया माइनस वन, ठीक है। तो three by two minus one कहाँ पे आ रहा है, three by two minus one option number B में आ रहा है, ठीक है। तो यही इसका आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, दस, दस से दो सौ पचास के बीच चार कितने गुणज हैं, ठीक है, चार के कितने गुणज है। तो इस तरह के सवाल को हम लोग एपी से सॉल्व करते हैं। दस से बोला यानी दस से स्टार्ट होना चाहिए, दो सौ पचास के बीच होना चाहिए। तो चार से कटने वाला दस के बाद कौन आएगा, दस के बाद बारह आएगा, उसके बाद कौन आएगा, चौदह आएगा, उसके बाद कौन आएगा, सोलह आएगा। दस के चार से बारह के बाद सोलह आएगा, सोलह के बाद क्या आएगा, बीस आएगा, ठीक है। तो बारह सोलह बीस, फिर से लिख देते हैं एक बार, कौन आएगा, पहले बारह फिर सोलह फिर बीस, इसी तरह जाते हैं तो लास्ट आपका दो सौ अड़तालीस आएगा। दो सौ पचास चार से नहीं कटेगा पूरा पूरा, ठीक है। तो दो सौ अड़तालीस आएगा, ये इसका एपी बन गया। अब जो है हमको क्या करना है, इसमें कुछ वर्ड को फाइंड करेंगे, ठीक है। पहले हमारा फार्मूला जो होता है टोटल निकालने वाला क्या फार्मूला होता है पता है, वो फार्मूला होता है हमारा ए एन is equal to होता है A plus N minus one into D. तो ए एन कितना है आपका, ए एन है हमारा दो सौ अड़तालीस, ठीक है, बराबर लिख दो। ए कितना है, ए हो गया बारह प्लस एन कितना है, एन तो निकालना है आपको, एन माइनस वन, और डी कितना है आपका, चार चार का अंतर चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका दो सौ अड़तालीस बराबर, यहाँ पे हो जाएगा बारह और यहाँ पे हो जाएगा बारह plus four N, four N minus four, ठीक है। तो बारह में से चार घटा दो, यहाँ पर आप क्या करो, थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है स्पेस के कारण, तो हम यहाँ पे थोड़ा सा मैनेज कर देते हैं। बारह में से आप चार घटाओ कितना आ गया आठ, देखो बारह में से चार घटाओ कितना आएगा आठ, आठ को उस तरफ घटा देंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ चालीस। हम डायरेक्ट शॉर्टकट मार रहे हैं, आप डिटेल में लिख लेना। दो सौ चालीस हो जाएगा, दो सौ चालीस बराबर हो जाएगा चार एन। अगर हम एन का वैल्यू निकालना चाहें तो दो सौ चालीस बटा चार लिख सकते हैं। इसको इससे काटोगे कितना बार में कटेगा, साठ बार में। देखो कहीं पर ऑप्शन में साठ है, ऑप्शन बी में आपको साठ दिख रहा होगा, यहाँ पे देखो ध्यान से ऑप्शन बी में साठ दिख रहा है ना, तो यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर अठारह में आते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह में कह रहा है आकृति भी यहाँ ये वाला फोटो पे बनेगा, ठीक है, इस वाले फोटो पे दिया है, आकृति दिया गया है, सबका वैल्यू दे दिया है और आपसे पूछा है। जानते हो इसमें क्या होता है, ये भुजा इसके अनुपात, ये भुजा दो, सबका भुजा का अनुपात बराबर होता है, यानी ये हो जाता है A D by D B, A D by D B बराबर हो जाएगा A E, A E by E C, A E by E C, ठीक है। अब इसको कैसे बनाएंगे, सबका वैल्यू रख दीजिए। सबका वैल्यू रखने के बाद इसका समान अनुपात में होता है, आ, आपका ऐसे ए डी है तो ए डी का वैल्यू कितना है तीन और डी बी का वैल्यू कितना है, बी डी का डेढ़, ठीक है, बराबर ए ई तो आपको निकालना है, ए ई निकालना है और ई सी का वैल्यू दिया हुआ है वन, तो डेढ़ से काटोगे तो कितना दो बार में तीन आएगा, डेढ़ दूना तीन, अब दो एक कम दो, ए ई को वन से करो तो ए ई ए बराबर क्या हो गया, दो को एक से गुना करो, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं, कोना कोनी गुना, ठीक है। तो दो एक कम दो, ए एक कम ए, तो ए एक कम ए हो गया और दो एक कम दो, यानी ए का जो वैल्यू आया दो आ गया। देखिए दो कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी में है, ठीक है, दो आ गया आंसर इसका। चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल देखिए क्या है, त्रिभुज ए बी सी और बी ई डी में दो समबाहु त्रिभुज इस प्रकार हैं कि डी भुजा बी सी का मध्य बिंदु है। इसमें कह, इसका कह रहा है कि एक त्रिभुज है, ठीक है, एक त्रिभुज है ए बी सी, इस तरह से एक त्रिभुज है, ठीक है। कह रहा है कि त्रिभुज में डी भुजी भुजा ई ए हो गया, ठीक है, ई आपका बी हो गया, ई सी हो गया, डी भुजा बी सी का मध्य बिंदु है, यहाँ पे एक भुजा डी है और बी डी ई एक त्रिभुज बन रहा है, बी डी ई यहाँ से एक त्रिभुज बन रहा है, ठीक है, बी डी ई एक त्रिभुज है। तो त्रिभुज ए बी सी और बी डी क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। देखिए इस तरह से जब कोई फिगर बनता है तो इसका मेथड थोड़ा लंबा हो जाता है, तो आपको हम यहाँ पे ट्रिक बता देते हैं। आप इस भुजा को देखना, ए बी, आप ए बी को लिख देना और डी ई को लिख लेना, इस वाले भुजा को, ठीक है, इसको लिख लेना। ई ए बी देखिए क्या भाग में बटा है, एक दो, तो यहाँ पे दो लिखना। ये ई डी के भाग में, एक भाग में, इसका स्क्वायर कर देना, कितना हो गया, दो दूना चार एक, चार अनुपात एक, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ये ट्रिक है, ठीक है, ये मेथड नहीं है। अब आप बोलोगे ये कैसे हुआ, तो ये मेथड नहीं है, ठीक है, ये ट्रिक है सिर्फ आपको एग्जाम में हेल्प के लिए, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर बीस पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस पे कह रहा है त्रिभुज ए बी सी में ए सी स्क्वायर प्लस बराबर A B square plus B C square है, तो कौन सा नब्बे डिग्री होगा, कौन सा कोण नब्बे डिग्री होगा। देखो यहाँ पे ध्यान से, सबसे पहले ना आप एक त्रिभुज बनाओ, ठीक है, इस तरह से त्रिभुज बना दिया। अगर ये ए होगा, ये बी होगा, ये सी होगा, अभी हमने माना है, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है ए सी स्क्वायर कर्ण स्क्वायर, तो ए सी अब मेरा सही फिट गया, ये कर्ण स्क्वायर हो गया, लंब ए बी स्क्वायर आधार बी सी स्क्वायर, तो बोला कौन समकोण होगा, तो यही ना समकोण होगा, तो कौन बी हो गया, कौन बी हो गया, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
देखिए कह रहा है बिंदु पी एक्स वाई के मूल बिंदु से दूरी निम्न में से क्या होगा, तो ये दूरी सूत्र वाला फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, ठीक है। फॉर्मूला कभी कभी डायरेक्ट फॉर्मूला ही पूछ लेता हूँ। ऑप्शन नंबर डी इसका हो जाएगा root under x square plus y square, ठीक है। यदि विभाजन बिंदु मध्य बिंदु है तो यदि विभाजन बिंदु मध्य बिंदु है तो एम वन एम टू का अनुपात ज्ञात करना है आपको। अब देखिए यहाँ पर सीधी सी बात है भैया, एक लाइन खींच देंगे हम यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ से हमने एक को बांट दिया। अगर जब जब मध्य बिंदु का मतलब क्या होता है, बीच में एकदम मिडिल पॉइंट में जब बांट दिया तो मान के चलो अगर इधर अगर पाँच सेंटीमीटर है, इधर भी अगर पाँच सेंटीमीटर, दोनों तो पाँच ही पाँच हो गया ना। अगर हम इसका अनुपात निकालेंगे तो पाँच बाय पाँच निकालेंगे, कट के क्या आ जाएगा, वन बाय वन आ जाएगा, तो एक अनुपात एक आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस और वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस। जानते हो टेन पैंतालीस का मान कितना होता है? बोलोगे यस सर जानते हैं। तो देखो वन माइनस टेन पैंतालीस का मान कितना होता है, वन, तो वन का स्क्वायर कर दो ना। और यहाँ पर क्या है वन और प्लस यहाँ पर भी बोला टेन पैंतालीस, टेन पैंतालीस का भी वन आई स्क्वायर, स्क्वायर हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर स्क्वायर लगा हुआ है, ठीक है, ध्यान देना। तो देखो वन का स्क्वायर कितनों कर दो, ठीक है, वो वन ही आएगा। तो वन माइनस वन बाय यहाँ पे हो जाएगा वन प्लस वन, ठीक है, तो वन माइनस वन जीरो और यहाँ पे आ जाएगा वन वन टू हो जाएगा। तो जीरो को अगर दो से भाग दीजिएगा तो जीरो ही ना आएगा। तो देखिए कहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में आंसर हो गया, ठीक है।
अगला सवाल देखिए क्या है, साइन अट्ठारह कॉस बहत्तर। तो सीधा सा बात है, इसको इस साइन अट्ठारह है तो साइन अट्ठारह को आप चेंज कर लो ना। देखिए कॉस, इसको हम लिख सकते हैं कॉस नब्बे माइनस थीटा, तो कॉस नब्बे माइनस थीटा होता है साइन थीटा, और नीचे कितना है भैया कॉस, सॉरी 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 यहाँ पे लिखो साइन है ना, यहाँ पे लिखो साइन, साइन नब्बे माइनस थीटा, यहाँ पे लिख दो कॉस बहत्तर। तो साइन नब्बे माइनस बहत्तर घटाओ कितना हो जाएगा अठारह। तो चाहे या तो आप साइन अठारह ऐसे लिखो चाहे साइन अठारह ऐसे लिखो, बात तो एक ही है ना। तो यहाँ पर हो गया साइन नब्बे माइनस बहत्तर और कॉस बहत्तर, साइन नब्बे माइनस बहत्तर क्या हो जाता है कॉस बहत्तर हो जाएगा, ठीक है। साइन नब्बे माइनस थीटा कॉस थीटा, और नीचे भी आपका वही हो गया कॉस बहत्तर, तो कॉस कॉस कट करके कितना आ जाएगा वन आ जाएगा। वन कहाँ है ऑप्शन नंबर बी में। दूसरी बात, दूसरा तरीका ये है कि जिस एंगल का ये वाला एंगल और ये वाला एंगल जोड़ने से अगर आपका नब्बे हो जाता है तो इसका आंसर आंख बंद करके एक दे दीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका ट्रिक हुआ, ठीक है। चलते हैं अगला सवाल पे। अगला सवाल देखिए क्या आ रहा है, टेन ए बराबर इतना साइन ए का मान बताइए। तो भैया टेन ए एक फॉर्मूला होता है लाल कक्का, लाल और कक्का, ठीक है, लाल और कक्का। तो साइन कॉस टेन, लंब बटा आधार, टेन में क्या आ गया लंब बटा आधार, ठीक है। तो आपको लंब दिया है, आपको लंब दिया है और आधार दिया है, लंब और आधार दिया है। लंब कितना हो गया चार, आधार कितना हो गया तीन। तो लंब और आधार आपके पास आ गया। साइन ए का पूछा है तो साइन ए कितना होता है, साइन पहला वाला होता है, ठीक है, ये पहला वाला साइन है आपका, ठीक है। रुक जाओ, इसको हम कलरफुल कर देते ताकि आपको समझ में आई। पहला वाला आपका क्या हो गया साइन हो गया। साइन में क्या आ रहा है लंब और कर्ण, लंब और आधार है आपके पास, कर्ण निकालना है। तो कर्ण का जो इस कर्ण बराबर क्या फॉर्मूला होता है, कर्ण बराबर फॉर्मूला होता है रूट अंडर कर्ण का स्क्वायर लंब का स्क्वायर और आधार का स्क्वायर। लंब कितना भैया चार का स्क्वायर और प्लस आधार कितना भैया तीन का स्क्वायर, ठीक है। तो चार का स्क्वायर कितना हो गया सोलह, तीन का स्क्वायर हो गया नौ, रूट चढ़ा दो सोलह नौ कितना हो गया पच्चीस, सोलह नौ कितना हो गया पच्चीस, और पच्चीस का वैल्यू कितना आ जाएगा बाबू पाँच आ जाएगा। तो कर्ण आपको मिल गया, लंब भी मिल गया, यहाँ चार है, आधार तीन है और कर्ण आपका पाँच है। तो आपसे आप पूछा क्या है साइन ए का वैल्यू, तो साइन ए का होता है लंब बटा कर्ण। तो लंब कितना है बाबू, लंब है आपका चार, कर्ण कितना निकाले पाँच, तो चार बटा पाँच देखो कहाँ पे आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी में आ रहा है, ठीक है, आएगा ना। आपसे किसका पूछा है साइन ए का वैल्यू पूछा है, तो साइन ए में क्या होता है लंब बटा कर्ण होता है। तो लंब बटा कर्ण लिखो, साइन ए बराबर लंब बटा कर्ण, लंब बटा कर्ण, लंब कितना है चार और कर्ण कितना है पाँच, तो चार बटा पाँच आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो कह रहा है ना, इस वाले सवाल को देखो कितना लंबा सवाल है। देखो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कह रहा है ना, इसमें इसमें कह रहा है कि भूमि के एक बिंदु से जो मीनार के पाद बिंदु से तीस मीटर दूर है, मीनार के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है, तो मीनार की ऊंचाई कितनी हो जाएगी। अब यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाने वाली बात, एक फिगर आपको बना ड्रॉ करना होगा इस तरह से, तो उल्टा फिगर बन गया, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दो ना, इस तरह से एक फिगर बनाना होगा, ठीक है। मान लेते हैं ये मीनार है, ठीक है, ये मीनार है। कह रहा है कि मीनार से एक बिंदु से मीनार के पाद बिंदु तीस मीटर दूर है, तो यहाँ से यहाँ तक एक
यहाँ पे ये मीनार है तो इससे तीस मीटर दूरी पर है ये, ठीक है। और दूरी पर है मीनार के शिखर का उन्नयन कोण बोलेगा तो नीचे बनेगा, ये आपका साठ डिग्री हो गया, ठीक है। ये साठ डिग्री बन रहा है तो मीनार की ऊंचाई, आपको इसकी ऊंचाई पूछा है, ठीक है, ये वाला हाइट पूछा है, एक्स का वैल्यू, ठीक है, तो पूछा है, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर कैसे बनेगा। इस तरह के सवाल को बनाने के लिए ना सबसे पहले देखा जाता है कि आपके पास है क्या क्या चीज़। तो आपके पास है सबसे पहले यहाँ पे एक लंब मिलेगा और एक आधार मिलेगा और आपके पास कुछ नहीं है, ठीक है। तो लंब और आधार, तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखो कि आपके पास है लंब है और क्या बाबू आधार है। तो लंब बटा आधार जो है आपको कौन से फॉर्मूला में आता है, तो फॉर्मूला क्या था हम लोगों का, लाल कक्का था ना, लाल कक्का, तो लंब बटा आधार, ठीक है, लंब और आधार, तो साइन कॉस टेन तीसरा नंबर पे आ रहा है टेन में, तो ये हो जाएगा टेन, और थीटा का मान कितना है साठ, तो आप यहाँ पे लिखो टेन सिक्सटी डिग्री बराबर क्या हो जाएगा, टेन सिक्सटी डिग्री बराबर हो जाएगा लंब, लंब कितना है बाबू एक्स, लंब कितना है एक्स, आधार कितना है तीस, तो टेन साठ, टेन साठ का वैल्यू बताओ कितना हो जाता है, टेन साठ का वैल्यू हो जाता है रूट थ्री, है ना। टेन साठ का वैल्यू कितना हो जाएगा रूट थ्री बराबर हो जाएगा एक्स बटा तीस। अब x का वैल्यू निकालोगे, यहाँ पे क्रॉस में मल्टीप्लिकेशन करोगे, जैसे ही आप क्रॉस लगाओगे ना यहाँ पे क्या बोलते हैं क्रॉस में मल्टीप्लिकेशन करोगे तो x से कम x हो जाएगा और रूट थ्री को तीस से गुना करोगे तो ये हो जाएगा तीस रूट थ्री, है ना, क्या हो जाएगा तीस रूट थ्री। कहाँ पे आ रहा है बाबू, ऑप्शन नंबर बी में आ रहा है, ठीक है, इसको आप लोग बना लेना। ओके, चलते हैं अब अगले सवाल पे। अगला सवाल है ट्वेंटी सेवन नंबर, ट्वेंटी सेवन में कह रहा है त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण क्यू समकोण है, पी क्यू तीन सेंटीमीटर है, पी आर छः सेंटीमीटर है, तो कोण क्यू पी आर का मान क्या होगा। देखो यहाँ पे कह रहा है ना, यहाँ पे एक त्रिभुज बनाने के लिए बोल रहा है, ठीक है, एक त्रिभुज बना लो। सबसे पहले कह रहा है पी क्यू आर में जिसका क्यू समकोण है, तो ये वाला पार्ट क्यू हो गया, क्यू समकोण है, अब पी क्यू तीन सेंटीमीटर है तो और पी आर छः सेंटीमीटर है, तो ये पी हो जाएगा, ये आर हो जाएगा, पी आर हो गया आपका छः सेंटीमीटर, पी क्यू हो गया तीन सेंटीमीटर, ठीक है। तो कोण क्यू पी आर, कोण क्या हो गया क्यू पी आर, तो आप देखो ये वाला क्यू पी आर ये कोण हो गया, ये न्यून कोण हो गया, न्यून कोण के सामने वाला लंब होता है, ये कर्ण होता है, ये आधार होता है। तो आपके पास क्या क्या चीज़ है बताइए, आपके पास क्या क्या चीज़ है। सबसे पहले आधार है और कर्ण है, तो अगर हम निकालेंगे कोण क्यू पी आर, हमारे पास क्या है, एक आधार है और एक कर्ण है बाबू, ठीक है, दो बिंदु है, तो एक आधार एक कर्ण है, आधार कितना है तीन, कर्ण कितना है आपका छः, ठीक है। तो इसको अगर आप काटोगे तो कितना आ जाएगा वन बाई टू, कट जाएगा वन बाई टू आ जाएगा। तो आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ, सबसे पहले कि आधार बटा कर्ण है आपके पास, क्या है, आधार बटा कर्ण है, ठीक है ना। तो आधार बटा कर्ण होता किस में है, देखिए फॉर्मूला क्या था हमारा ट्रिक, लाल कक्का, ठीक है, लाल कक्का। तो आधार बटा कर्ण किस में है, साइन कॉस में आता है, कॉस में आता है आधार बटा कर्ण। तो ये हो जाएगा आपका C O S cos, cos one by two. तो कॉस वन बाई टू किसका वैल्यू होता है, कितने डिग्री का मान जो होता है, कॉस कितना डिग्री बराबर वन बाई टू होता है, तो कॉस साठ डिग्री बराबर वन बाई टू होता है, यानी कॉस सिक्सटी डिग्री के बराबर हो जाएगा और इसका कोण हो जाएगा सिक्सटी डिग्री, ठीक है, समझ में आ गया। चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल कह रहा है एक वृत्त के कितनी समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती है। देखिए यहाँ पर स्पर्श रेखा सिर्फ नहीं बोला है, बोला है वृत्त तो होगा लेकिन कितनी समांतर होना चाहिए, तो समांतर में सिर्फ दो ही होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है एक बिंदु Q से एक वृत्त पर स्पर्श रेखा की लंबाई 24 सेंटीमीटर तथा Q से केंद्र की दूरी 25 सेंटीमीटर, वृत्त की त्रिज्या क्या हो जाएगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा आप लोगों को समझना होगा, इसमें कह क्या रहा है, कह रहा है कि एक वृत्त है, ठीक है, एक वृत्त है, वृत्त के बाद आपको क्या बोल रहा है ना, एक बिंदु Q से वृत्त की जो स्पर्श रेखा की लंबाई 24 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो मान लेते हैं यहाँ पर हमने एक बिंदु ले लिया P, ठीक है, रुक जाओ, हमने यहाँ पर एक बिंदु ले लिया P, यहाँ से यहाँ तक का जो लंबाई है वो 24 है, कितना है, 24 है, ठीक है, इतना 24 हो गया। अब बोल रहा है ना कि यहाँ पे एक तो केंद्र होगा इसका, बोला है केंद्र से, अब बोल रहा है कि स्पर्श रेखा लंबाई चौबीस, Q की केंद्र से दूरी, तो ये Q है, ठीक है, ये आपका P मान लो, Q से जो केंद्र की जो दूरी है ये दूरी बता रहा है आपका कितना होगा, 25 हो जाएगा, ये दूरी कितना हो जाएगा, 25 हो जाएगा। तो अब आपसे कह रहा है वृत्त की त्रिज्या क्या होगी, यानी ये वाला पॉइंट पूछा है आपसे, ये वाला पूछ रहा है, तो ये तो आपका O हो गया। अब देखो यहाँ पे एक त्रिभुज बन जाएगा, ठीक है, ठीक है, तो ये हो जाएगा कर्ण, ये हो जाएगा आधार, ये हो जाएगा लंब। तो लंब का स्क्वायर में क्या होता है बताओ, अगर हम OP का निकालना चाहेंगे, अगर हम OP निकालना चाहेंगे तो ये हो जाएगा रूट अंडर, और क्या है कि स्क्वायर हटता है, रूट अंडर कर्ण में आधार को घटा दीजिए, यानी कि 25 का स्क्वायर हम शॉर्ट में बना रहे हैं, ठीक है, आप लोग जो पूरा फॉर्मूला लिख करके बनाना क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव है ना। तो यहाँ पे हो जाएगा 25 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 625, और 24 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 576, कितना हो जाएगा बाबू 576 हो जाएगा ना। आप 625 में 576 जैसे आप घटाओगे तो आपका आ जाएगा 49, और 49 का रूट निकालोगे आ जाएगा 7, ठीक है, तो 7 सेंटीमीटर इसका आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है बाबू। इसको सही कर लेना, और देखो समझ में अगर नहीं आए ना तो इसको दो बार चलाओ, ठीक है, समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट देखो क्या है, यदि एक बिंदु P से O केंद्र वाले किसी वृत्त पर PA PB स्पर्श रेखा 80 डिग्री कोण पर झुकी हुई है, इसको भी समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, ध्यान से समझना, सब छोटा छोटा क्वेश्चन है, ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन नहीं है जो आप लोग टेंशनबाजी ले रहे हो, ठीक है, ध्यान देना। कह रहा है कि यदि एक बिंदु P से O केंद्र वाले, एक तो सबसे पहले इसका O केंद्र हो गया, चलो बाबू पी बिंदु से ओ केंद्र वाले वृत्त पर पी ए और पी बी, एक बिंदु यहाँ पर है पी, सुन लो मेरा भाई, एक बिंदु है पी, यहाँ से एक स्पर्श रेखा खींचेगा ना, एक लेगा स्पर्श रेखा इधर, एक लेगा स्पर्श रेखा इधर, एक का नाम रख दिया है पी ए, एक का नाम रख दिया है पी बी, ठीक है, इस तरह से कर दिया। अब इन दोनों को भी मिला दो, मिला दो इस तरह से, मिलेगा तभी ना, अब यहाँ से केंद्र से मिल जाएगा। और कितने डिग्री पर झुकी हुई, 80 डिग्री पे, ये वाला एंगल जो दिया है ना बाबू अंदर वाला, ये 80 है, कितना है, 80 है। अब थोड़ा सा यहाँ पे थोड़ा सा आप लोगों को समझना होगा कि ये जब 80 होता है ना, तो ये जो रेखा होती है, अगर हम यहाँ से एक रेखा की रचना कर दें तो इसको आधा आधा कोण में भी डिवाइडेड कर देती है, ठीक है। तो ये भी 40 हो जाएगा, ये भी 40 में बढ़ जाएगा, ठीक है। तो आपसे पूछ रहा है, और यहाँ पर जो बनता है ये त्रिज्या से लेकर स्पर्श रेखा पर जो लंब डलाता है तो ये 90 डिग्री का एंगल बनता है। कितना का बनता है, 90 का बनता है, ठीक है बाबू। तो जब ये 90 का बन गया और ये आपका 40 का बन गया तो कितना हो गया, 9 और 4 कितना हो गया, एक सौ तीस, टोटल कितना हो गया 130। लेकिन यहाँ से यहाँ तक जो एक त्रिभुज बन रहा है, ऊपर वाला त्रिभुज, इस वाले त्रिभुज पे ध्यान दीजिए, ये जो त्रिभुज बन रहा है इस त्रिभुज का टोटल तीनों कोणों का योग होता है 180 डिग्री। तो आपसे पूछा है कोण P O A, P O A ये वाला एंगल आपसे पूछा है, तो तीनों कोणों का योग कितना होना चाहिए, 180। तो 180 में आप 130 को घटा दो, कितना आ जाएगा, 50 डिग्री। तो यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखो क्या है। अगला सवाल में कह रहा है कि 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के एक त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण 60 डिग्री है। कह रहा है त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। जानते हैं त्रिज्या खंड का फॉर्मूला आप लोगों को याद होना चाहिए था। तो फॉर्मूला क्या हो जाता है, थीटा बाय थीटा बाय 360 पाई आर स्क्वायर. तो थीटा का मान कितना होता है बताइए, कितना दिया है, साठ, साठ है ना यहाँ पे, साठ बाय तीन सौ साठ, पाई का मान बाईस बटा सात, आर स्क्वायर, आर कितना है छः, तो छः को दो बार लिख दीजिए, ठीक है, छः जीरो से जीरो, छः छः के छत्तीस, छः से छः कैंसिल, इसको गुना कीजिएगा बाईस को छः से, तो बाईस को छः से जैसे ही गुना कीजिएगा आप आ जाएगा एक सौ बत्तीस बटा सात, एक सौ बत्तीस बटा सात देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी में आपको दिख रहा है, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल थर्टी टू नंबर में कह रहा है त्रिज्या आर वाले वृत्त के उस त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण पी है। अब आपकी क्या बोला, कोण दिया नहीं है, कोण को पी कर दिया है, तो त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होता है, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल होता है थीटा बाय तीन सौ साठ और पाई आर स्क्वायर होता है बाबू, ठीक है। तो अब की हम थीटा का जगह पे क्या लेंगे, अब की हम थीटा की जगह पे पी ले लेंगे, ले लिए और 360 लिख लेंगे, ठीक है, 360 लिख लेंगे। अब पाई और आर, ठीक है, आर कितना है आपका त्रिज्या बड़ी आर है, तो हम यहाँ पे बड़ी आर का स्क्वायर कर देंगे। अब हम देख रहे हैं भैया ऑप्शन में तो कोनो है ये नहीं है, यहाँ पे 360 है, यहाँ पे 360, 360 कोनो मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे देखो एक ठो ऑप्शन नंबर सी में अगर हम ध्यान दिए तो पी बटा तीन सौ साठ, पी बटा तीन सौ साठ, टू पाई आर कर दिया, यहाँ पे पाई आर स्क्वायर हो गया। अब क्या करें, मैच ही नहीं कर रहा है। तो एक काम करो ना, यहाँ पे देखो 720 किया है, तो 720 कैसे होगा, इससे हमको हिंट्स मिल गया कि डबल किया है। तो हम क्या करेंगे,
एगो दो से ऊपर एगो दो से नीचे गुना कर देंगे, तो जैसे गुना कीजिएगा 360 ना 720 में बदल जाएगा, ठीक है। और ऊपरा का हो जाएगा, ये जो टू ऊपरा वाला से यहाँ पे अगर हम पी को यहाँ रहने दें तो ये, ये टू, टू पाई आर हो जाएगा ना, यहाँ पे टू पाई आर बड़ी आर स्क्वायर। तो देखो ये कौन सा ऑप्शन आ गया, ऑप्शन नंबर डी आ गया, ठीक है। बस कुछ नहीं करना है, ऊपर नीचे दो से गुना कर दो, ठीक है, कर सकते हो, क्योंकि दो ऊपर नीचे दो से गुना करने का मतलब होता है कट करके तो एक ही हो जाएगा ना, समझ रहे हो ना। सिर्फ आंसर लाने के लिए इतना सा तिगड़म लगाया और कोई बात नहीं है। चलो क्वेश्चन नंबर 33 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 में कह रहा है दो वृत्तों की त्रिज्या आठ सेंटीमीटर छः सेंटीमीटर है, उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल इन दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के योग के बराबर है। इसका कहने का मतलब है कि जो बड़ा वाला वृत्त है ना, जो बड़ा वाला वृत्त का जो त्रिज्या हम मान लेते हैं कि बड़ी आर होगा, तो जो बड़ा वाले वृत्त का जो क्षेत्रफल होगा वो छोटे वाले वृत्त के जो क्षेत्रफल होगा पाई आर वन स्क्वायर और पाई आर टू स्क्वायर. दो वृत्त लिए हैं, एक का त्रिज्या माने हैं आर वन, एक का त्रिज्या माने हैं आर टू, ठीक है। तो इन दोनों के क्षेत्रफल को जोड़ दीजिएगा तो बड़ा वाले वृत्त का क्षेत्रफल निकल जाएगा, ठीक है। यहाँ भी सब अब देखिए जो जो मिलेगा उसको लिख लो, पाई आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा, पाई को कॉमन ले लो, आर वन, आर वन का स्क्वायर प्लस आर टू का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो पाई से पाई कैंसिल हो गया, आर स्क्वायर बराबर कितना है, आर वन कितना है आपका बताओ, आर वन है आपका आठ का स्क्वायर प्लस उसके बाद है आपका छः का स्क्वायर, तो आठ का स्क्वायर और छः का स्क्वायर कितना हो गया चौंसठ प्लस छत्तीस कितना हो गया हंड्रेड। तो आर, सिर्फ आर का वैल्यू बताना है तो रूट हंड्रेड हंड्रेड, अब हंड्रेड का कितना आ जाएगा दस, तो दस सेंटीमीटर आंसर आ जाएगा। कहाँ है भैया, ऑप्शन नंबर डी में है, ठीक है, देख लो दस बन गया। चलो आते हैं अब अगले सवाल पे। अगला सवाल देखिए क्या है, कह रहा है सबसे बड़े बांस की लंबाई ज्ञात कीजिए जो 12 सेंटीमीटर, 9 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर ऊंचे कमरे में रखी जाती है। ये तो बिल्कुल आसान है, ठीक है। इसका आप लोग जो है कमेंट कर कर बताइए, अगर नहीं बना तो फिर हम आपको बाद में बता देंगे। बिल्कुल आसान है। 34 का आप लोग जो है कमेंट करके बताइए, बहुत बार हमने आपको वीडियोज़ में बताया था। ये सवाल आपका 100% एग्जाम में रहेगा, 100% एकदम लिख लो, ये वाला सवाल तो रहेगा ही रहेगा। और एक बात आपको हिंट्स के लिए बता देना चाहूँ, कमरा होता है कोई भी, जैसे कमरा होता है तो उसमें हम लोग जो सबसे लंबा रख सकते हैं वो कोना कोनी रख सकते हैं, विकर्ण में रखा जाता है, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया होगा क्या निकालना पड़ेगा, विकर्ण निकालना पड़ेगा। तो आप लोग थोड़ा सा ट्रिक दिमाग लगा करके जल्दी से इसका आंसर हमारे कमेंट बॉक्स में टाइप कर दो। अगला सवाल देखिए क्या, 35, 7 सेंटीमीटर त्रिज्या 5 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले लंबवृत्तीय बेलन का आयतन क्या होगा। तो भैया बेलन का जो आयतन होता है ना वो होता है पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो पाई का मान बाईस बटा सात, आर कितना दे दिया भैया, आर दे दिया है सात इंटू सात और एच कितना है भैया पाँच है, ठीक है। सात से सात कैंसिल हो जाएगा, सबको आपस में गुना करोगे आ जाएगा सात सौ सत्तर centimetre square, option number B आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है, कह रहा है छः सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर और दस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले धातु के तीन ठोस गोला को पिघलाकर एक बड़ा ठोस गोला बनाया जाता है, इस बड़े गोले की त्रिज्या क्या होगी।
तो देखो यहाँ पर भी वही फॉर्मूला लगेगा जिस तरह से उसको बनाए थे। सबसे पहले बड़ा गोला का जो है आपको उसको देख लो, ठीक है, उसके बाद दोनों छोटा गोला का निकाल के जोड़ के बनाओ। लेकिन अगर हम आपको बताएं यहाँ पे ट्रिक बताना चाहेंगे तो आप सिंपल सा बात है, इन तीनों को आपस में जोड़ लेना, ये एक सिंपल सा ट्रिक होता है। दस आठ अठारह छः कितना हो जाएगा, चौबीस, चौबीस वाले को आंसर मार लेना, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है, यदि माध्य साठ है और माध्यिका पचास है तो बहुलक क्या होगा। इसके लिए देखो एक फॉर्मूला होता है, ठीक है। फॉर्मूला क्या होता है, थ्री माध्य, थ्री माध्यक बराबर, है ना, थ्री माध्यक बराबर बहुलक, बहुलक प्लस टू माध्य, टू माध्य, इसको लिख लो आप लोग, ठीक है। थ्री माध्यक बराबर बहुलक प्लस टू माध्य। अब देखो यहाँ पे थ्री माध्य हमको निकालना क्या है, बहुलक। तो बहुलक जैसे ही हम निकालेंगे, इस बहुलक को हमको निकालना होगा, तो थ्री माध्यक में, थ्री माध्यक में घटेगा कौन, टू माध्य, टू माध्य घटेगा ना भाई। थ्री माध्य का माध्य कितना है बाबू, माध्य साठ, तो थ्री माध्य छः दिया अठारह, एक सौ अस्सी हो जाएगा। टू माध्य, माध्य कितना है बाबू, माध्य है ना, माध्य कितना है बाबू पचास, तो डेढ़ सौ हो जाएगा ना, डेढ़ सौ हो जाएगा, डेढ़ सौ। और माइनस टू माध्य, माध्य कितना है हमारा साठ है, तो एक सौ बीस, तो डेढ़ सौ में एक सौ बीस घटा दो, कितना आ गया तीस, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया, ये वाला फॉर्मूला याद रख लेना, थ्री माध्यक बराबर बहुलक प्लस टू माध्य। अगला देखा है, अगला क्वेश्चन है आपका अड़तीस नंबर, किस प्रकार का तोरण है, जब ऊपर से नीचे जाता है तो ये अधिक प्रकार का तोरण होता है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी घटना प्रायिकता नहीं हो सकती, तो माइनस में कोई भी होगा तो वो प्रायिकता नहीं होगा उसका, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी को देखिए ध्यान से। क्वेश्चन नंबर कह रहा है दो खिलाड़ी संगीता और रेशमा टेनिस मैच खेलते हैं, यह ज्ञात है कि संगीता द्वारा मैच जीतने की जो प्रायिकता है वो इतना है, तो रेशमा के जीतने की प्रायिकता कितना होगी। तो देखिए सीधी सी बात है, एक मैच खेल रहा है और एक मैच में एक के जीतने की प्रायिकता दे दिया है, तो रेशमा का क्या हो जाएगा, तो रेशमा का इसमें इसको घटा दो, ठीक है, क्योंकि ये इसकी संभावना इतनी है तो बचा कुचा संभावना किसका होगा, दूसरे के का ना होगा, तो दूसरे का कितना हो जाएगा, इसको घटाओगे तो एक में से जब इसको घटाओगे तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट थ्री एट। बात समझे ना। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे यदि पहली बार आए तो सब्सक्राइब।